देखने मिलेगा। बहुत अच्छा मुकाबला देखने मिलेगा यहाँ पर, क्योंकि दोनों टीमें बराबरी की है, हम किसी से कम नहीं, इस तरह का मुकाबला यहाँ पर देखने मिलेगा। एक अच्छा मुकाबला होगा। कुसगांव विरुद्ध हर वहूर। राइट आर्म के दोनों चुर के अंपायर को क्रॉस किया, एक गेंद ऑप्शन से बाहर जाती हुई नीचे रहते, लगातार दो नहीं दोनों गेंदें वाइड फेंकी है और निहाल ने छोड़ दिया था। उनको मालूम कि गेंदें वाइड है तो उसको छेड़खानी करना कोई मुनासिब बात नहीं है, तो उन्होंने छोड़ दिया था। सही समझदारी का काम वहां पर किया और इस तरह से कोई रन नहीं, कोई नुकसान, एक रन मिला यहाँ पर, कोई नुकसान नहीं हुआ। दो रन दो गेंदे, कोई गेंद नहीं, दो रन। फहद नॉन स्ट्राइक पर है, स्ट्राइक पर है निहाल, और इस गेंद को उठाकर खेला है निहाल। इसके लिए माने जाते हैं, इस ऐसी ही धुआंधार बल्लेबाजी के लिए माने जाते हैं। छह रन। एक मिनट, इस बीच फिर से एक मरतबा लगातार ये दूसरे गेंद पर दूसरा सिक्सर हो पाता है या नहीं, ये देखने वाली बात होगी। अंपायर का इशारा, सिक्सर, यहां पर दूसरा सिक्सर, दूसरा सिक्सर। अगर लगातार कोई पांच सिक्सर लगाता है तो उसके लिए अवध मुकादम की तरफ से पांच सौ रुपया मिलेंगे, और अगर कोई छह सिक्सर लगाता है शमसुद्दीन मुकादम की तरफ से एक हजार रुपया। तो ये है इनामात। और लगातार तीन गेंदों में तीन कोई बोल्ड आउट या विकेट लेता है तो आसिफ मुकादम की तरफ से तीन सौ रुपया। <clears throat> अच्छी अच्छी यहां पर कोशिश, right arm over the wicket Haris, लेकिन ये गेंद वाइड बॉल, तीसरा वाइड गेंद फेंकी अगर। हालांकि इस टीम का एक खासियत रही है, ये टीम अच्छी है, हारिस की टीम बहुत अच्छी है, लेकिन इन्होंने आठ गेंदें वाइड फेंकी है सुबह पहली मैच में अम्बेद के विरुद्ध, आठ गेंदें वाइड फेंकी इस टीम ने। Right arm over the wicket Haris, दौड़ना शुरू किया। सैफ अच्छे गेंदबाज है इनकी टीम में एक। <clears throat> अच्छी गेंद, बहुत अच्छी गेंद थी, बढ़िया गेंद थी, आगे फेंका था इस गेंद को, उसको लपेटना चाहते थे, गेंद और बल्ले का कोई संपर्क न हो सका, गेंद तेजी के साथ जमीन के सहारे उठती हुई चली गई थी वहां पर विकेट कीपर के पास। कोई रन नहीं, कोई नुकसान नहीं। तीन गेंदें हुई है और स्कोर हुआ है पंद्रह रन। क्या शुरुआत है, क्या स्टार्ट है वहूर की, पंद्रह run. Right arm over the wicket Nihal, in form batsman, और यहाँ पर कैच तो नहीं होंगी, क्या होती है देखना है। ओहो हो, कैच नहीं छोड़ा भाई आपने, मैच छोड़ा है, मैच। ये कैच कहाँ जाता है, कैच कैच पकड़ो मैच जीतो, कैच छोड़ो मैच छोड़ो की बातें होती रहती है, कैच ऑन the match, इस तरह की बातें होती रहती है। चार रन, कैच नहीं छोड़ा आपने, मैच छोड़ा है। ये निहाल इनफॉर्म है, अच्छी उस गोरेगांव में जो एक मैच टूर्नामेंट हुआ था, बहुत ही अच्छी ओपन राउंड में वहाँ पर बहुत अच्छी बल्लेबाजी की थी। ज़रूर टीम हारी थी, लेकिन निहाल ने बहुत अच्छी बल्लेबाजी की थी। अच्छी गेंद, बहुत अच्छी बैकफुट पर ढकेल दिया, यहाँ पर मजबूर किया वहाँ पर, और इस तरह से एक रन मिलेगा। इस एक रन के साथ स्कोर में बढ़ोतरी, स्कोर बढ़ता हुआ जा जाए ट्वेंटी रन। यहाँ पर बीस रन पहली ओवर में अगर निकलते हैं, तीन सिक्सर लगाए उसमें निहाल ने। क्या बैटिंग की है निहाल ने, इनफॉर्म बैट्समैन जा रहे हैं। एक गेंद अभी भी शेष, एक गेम आना, एक गेंद आना बाकी, यानी बीस रन बने हैं। राइट आर्म ओवर विकेट दौड़ा शुरू किया, अंपायर को क्रॉस करने के बाद सामने खेलने के लिए तैयार होते हुए इस गेंद को हल्के हाथों से वहां पर खेल दिया, जब तक वहां से फील्ड करके थ्रो करते एक रन नहीं, रन नहीं बल्कि रन नहीं दिया, बीस रन दिया अपने ओवर में। पहली ओवर की समाप्ति पर स्कोर है बीस रन, कोई विकेट नहीं, विकेटलेस ओवर था ये, कोई विकेट नहीं, बीस रन दिए, लेकिन काफी महंगी ओवर, क्योंकि उसमें तीन गेंदें वाइड फेंकी उन्होंने। इन बीस गेंदों रनों में सत्रह रन बैट से, लेकिन तीन रन अपने तरफ से दिए। तो अब देखना ये कि किसको गेंदबाजी दी जा रही है, क्योंकि इससे पहले सैफ ने भी अच्छी गेंदबाजी की थी, हारिस लगातार अच्छी गेंदबाजी कर रहे हैं, मैन ऑफ द मैच का अवार्ड दो बार पुरस्कार हासिल किया उन्होंने। नियाज मांडलेकर का फिर से एक मरतबा वेलकम इस स्टेडियम में। तो यहाँ पर सैफ है नहीं, सैफ गेंदबाज, सैफ गेंदबाजी करेंगे। इससे पहले वाले मैच में बहुत अच्छी, मुझे अच्छी लगी थी इनकी गेंदबाजी उस वक्त जब उन्होंने चिमाव के विरुद्ध गेंदबाजी की थी। ये गेंद अच्छी गेंद, इस गेंद को खेल दिया जब तक कि वहां से थोड़ा सा बाउंस ज़्यादा मिला था। अच्छी फील्डिंग, अच्छा थ्रो, एक रन मिलेगा और एक ही रन से संतुष्ट रहना पड़ेगा। इस एक रन के साथ स्कोर इक्कीस रन। निहाल तीन सिक्सर लगाए उन्होंने, क्या गेंदबाजी बल्लेबाजी की है, तीन, दो सिक्सर एक चौका लगा था निहाल ने। राइट ऑफ राउंड विकेट दौड़ा शुरू किया, अंपायर को क्रॉस किया, अंपायर के बगल से निकलने के बाद इस गेंद को लॉफ्ट करना चाहते थे फहद, इस गेंद गेंद सही बैट पर नहीं आई, जब तक इस से फील्डर आकर फील्ड करके थ्रो करते एक रन मुकम्मल किया, दूसरा रन के लिए कॉल किया है, निहाल ने मना किया वहां पर और इस तरह से एक रन मिला। हालांकि दूसरा रन हो सकता था, लेकिन निहाल अपने हाथ में स्ट्राइक रखना चाहते थे, क्योंकि शुरुआत अच्छी मिली, अच्छा स्टार्ट मिला है तो एक आत्मविश्वास भी बढ़ जाता है। उस आत्मविश्वास को और ही उसको कंटिन्यू करने की कोशिश कर रहे हैं निहाल, और निहाल इनफॉर्म भी जा रहे हैं, ये भी सबसे अच्छी बात है। Right arm over the wicket again, ओ अच्छी गेंद, बहुत अच्छी गेंद थी, बढ़िया गेंद थी। एंगल बनाकर जब कोई भी गेंदबाज गेंदबाजी करता है तो एक आसान नहीं होता। साधारण गेंदबाजी और एंगल बनाकर गेंदबाजी में बहुत फर्क पड़ता है जब एक अच्छी दिशा के साथ आप गेंदबाजी करें। वेल डन, वेल बॉलिंग। फिर से एक मरतबा सैफ, इससे पहली वाली मैच में भी सैफ ने उम्दा गेंदबाजी की थी। राइट आर्म के दौरा शुरू किया और इस बीच इस गेंद को उठाकर खेला, आगे फेंका आपने, आगे नहीं फेंका बॉल, बल्कि वो आपने आमंत्रण दिया था वहां पर कि आ बैल मुझे मार, छह रनों के लिए।
स्कोर है 28 run, 28। Well done, well batting. तीसरा सिक्सर निहाल का, तीन सिक्सर एक चौका, 24 रन बनाकर खेल रहे निहाल। आठ गेंदे 24 रन। निहाल क्या बैटिंग कर रहे हैं निहाल। फिर से एक मरतबा ये गेंद, अच्छी गेंद थी, बहुत अच्छी गेंद थी। बैक टू the ball वहां पर खेला था, जब तक बीट करके थ्रो करते एक रन मुकम्मल किया वहां पर। दूसरे रन के लिए तेजी के साथ दौड़े और दूसरा रन भी वहां पर मुकम्मल। बहुत तेजी के साथ, चतुराई के साथ दूसरा रन मुकम्मल किया निहाल। स्कोर हुआ है तीस रन। निहाल वैयक्तिक स्कोर 26 पर बल्लेबाजी कर रहे हैं। नौ गेंद में 26 रन। क्या, क्या बहुत ही बढ़िया यहाँ पर गेंदबाजी हो रही है सैफ की तरफ से। एक गेंद जरूर आगे खिलाया था जिसके ऊपर एक छह रन मिले थे। राइट आर्म राउंड दोनों छोर के अंपायर को क्रॉस किया एक गेंद और इस गेंद को उठाकर खेला जरूर। फिर से एक मरतबा ये सिक्सर, यस यस ये सिक्सर है, छह रन। <clears throat> दस गेंदों में तीस रन बनाकर खेल रहे हैं निहाल। पानी चाहिए वहां पर ग्राउंड के अंदर। <clears throat> पहले ओवर में बीस रन बने, दूसरे ओवर में सोलह रन, दोनों ओवर महंगे रहे। <clears throat> विकेट एक भी नहीं है अभी तक, एक भी विकेट नहीं है। दस गेंदों में तीस रन बनाकर खेल रहे हैं निहाल फहद, जबकि एक के वैयक्तिक स्कोर और कुल मिलाकर स्कोर है इस टीम का थर्टी सिक्स। दो ओवर में छत्तीस रन, अठारह के औसत से रन बन रहे हैं। क्या बल्लेबाजी की है निहाल ने, तीस रन बनाकर खेल रहे हैं। हाँ, चिंबावे ने बीस के औसत से रन बनाए थे, अस्सी रन बनाए थे चिंबावे ने। इससे पहले जो मैच हुआ था चिंबावे का, अस्सी रन चार ओवर में। यहाँ पर कितना टारगेट दे पाती ये देखना होगा, क्योंकि यहाँ पर निहाल इन फॉर्म जा रहा है। अच्छी बल्लेबाजी, बहुत अच्छा टाइमिंग, बहुत अच्छा है, क्लासिक टाइमिंग है। टाइमिंग को पूरे मार्क जाएंगे निहाल के लिए। ऐसा नहीं कि निहाल सिर्फ अपने दमखम पर यानी अपने ताकत के जोर पर खेल रहे हैं, ऐसा नहीं है। टाइमिंग देखिए कितना क्लास है उस टाइमिंग में, कितना भला प्यारा टाइमिंग लगता है। <clears throat> टाइम को ज़ाया ना करें, पाँच पाँच ओवर का मैच है, क्योंकि दो ओवर हुए हैं। तो अब यहाँ पर निहाल के लिए एक अच्छी बात यह है कि ये पाँच पाँच ओवर का मैच है, एक बड़ा स्कोर खड़ा कर सकते निहाल। जिस बल्लेबाज का टाइमिंग अच्छा हो, बैट के बीचों बीच अगर बॉल आकर लगती हो तो उस बल्लेबाज से ज़्यादा उम्मीदें की जा सकती है। और वही कुछ यहाँ पर इस वक्त निहाल के साथ देखने मिल रहा है। बॉलर बॉल को बॉलर को नहीं, नबील ना, नबील नबील या निहाल ऐसा कुछ थे। बॉलर्स नेम निहाल या नबील में से बॉलर नेम ना, निहाल ना, निहाल बॉलर निहाल फहद के लिए। फहद स्ट्राइक पर, नॉन स्ट्राइक पर है <clears throat> निहाल, हर गेंदबाज भी निहाल। निहाल टू फहद। फहद इस वक्त एक रन पर खेल रहे हैं, जबकि निहाल तीस रन बनाकर खेल रहे हैं। कुल मिला दस गेंदों में तीस रन, क्या बल्लेबाजी की है, धुआंधार बल्लेबाजी। अपने इनिंग में निहाल ने तकरीबन चार सिक्सर लगाए, एक चौका। उम्दा बल्लेबाजी, बेहतरीन बल्लेबाजी का प्रदर्शन। लेकिन निहाल टू फहद छत्तीस रन, अठारह के औसत से रन बन रहे। Right arm over the wicket, full toss ball और यहाँ पर कैच होने की संभावना और नहीं इन्होंने, लेकिन यहाँ पर कैच छोड़ी है, लेकिन रन भी बचाए। कैच तो छोड़ी क्योंकि आगे निकल चुके थे पहले ही। एक रन फहद के बल्ले से आता हुआ एक सिंगल रन। हालांकि वहां पर जीवन दान मिला है फहद को। मैंने कहा था निहाल की जब शुरुआत में कैच छोड़ी गई थी तब मैं हमने कहा था कैच नहीं आपने मैच छोड़ा है, और वहां से लेकर आप भी का यहाँ पर अगर देखेंगे तो तीस run. Nihal to Nihal, Nihal right arm over the wicket, दौड़ा शुरू किया, अंपायर को क्रॉस किया, अंपायर के बगल से निकलने के बाद अगेन और अब बैक टू the bowler खेला था वहां पर निहाल ने। एक रन जरूर मिलेगा, एक रन जरूर मिलेगा। जब तक फील्ड करके थ्रो कर दूसरे रन के लिए वहां पर दौड़ रहे हैं, डेंजर इनकी तरफ दौड़ रहे थे। सही थ्रो वहां पर, सही थ्रो, सही वहां पर सैफ की सोच, और इस तरह से कोई रन नहीं, एक रन मिला। एक रन के साथ स्कोर बढ़ता हुआ जा पहुंचा है थर्टी एट रन, अड़तीस रन बने हैं सैफ, सॉरी निहाल गेंदबाजी करते हुए। निहाल गेंदबाजी करते हुए सामने है उनके फहद जो कि दो के वही तीस ओवर पर बल्लेबाजी कर रहे हैं। सामने खेलने के लिए right arm over the wicket, और इस बीच गेंद को हवा में खेला जरूर, वहां पर कैच आउट दिखा, अभी दिखा। अगर कोई बैट्समैन बारह बॉल में पचास रन बनाता है तो उसके लिए दो हज़ार रुपये मिलेंगे। किसके तरफ से? शेख मोहम्मद की तरफ से। छः गेंदों में छः सिक्सर लगता है तो शमसुद्दीन जटा, शमसुद्दीन मुकादम की तरफ से मिलेंगे हज़ार रुपया, पाँच सौ रुपये मिलेंगे अवाद की तरफ से पाँच सौ रुपये मिलेंगे। तीन गेंदों में तीन गेंदों में तीन विकेट लगे तो आसिफ मुकादम की तरफ से तीन सौ रुपया। ये इनामात है यहाँ पर। आ हा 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 क्या क्लास है, लेकिन उतना ही अच्छा कैच हो सकता है या नहीं। वो catch catch catch, well done, well catch, well catch. लेकिन शॉट भी कितना अच्छा था, बहुत ही अच्छा। हैट्रिक का चांस है, तीन सौ रुपए मिल सकते हैं हैट्रिक का, हैट्रिक का तीन सौ मिलेगा आसिफ मुकादम।
नए बल्लेबाज है, दोनों नए बल्लेबाज है, समी और फहद दोनों नए बल्लेबाज है। फहद नॉन स्ट्राइक पर, स्ट्राइक पर है समी। निहाल, क्या शॉट अच्छा लगा था, लेकिन हवा बारह गेंदों में तैंतीस रन बनाकर आउट हुए थे। बारह गेंदों में पचास रन बनाएगा कोई भी, उसके लिए मिलेंगे दो हजार रुपया हो। तो यहाँ पर हैट्रिक का चांस है, तीन सौ रुपये मिलेंगे आसिफ मुकादम की तरफ से अगर हैट्रिक लेते तो। हैट्रिक के लिए है तीन सौ रुपया, हैट्रिक विकेट। क्या वो तीन सौ रुपये हासिल कर सकते? नहीं कर सकते। Nihal right arm over the wicket, और नहीं, हैट्रिक नहीं मिली। तीन सौ रुपये आसिफ मुकादम के वहां पर बच गए जरूर, लेकिन इनाम लगाया हुआ था, हासिल कर सकते थे। लेकिन अच्छा थोड़ा सा कमबैक किया अपनी टीम के लिए। ये टीम को हमने देखा था चिमाव के विरुद्ध अच्छी बल्लेबाजी की थी उन्होंने, साठ रन बनाए थे इस टीम ने, तो वो भी चार ओवरों में। तो अगर यहाँ पर वो सत्तर से अस्सी रन बनाते तो उसको चेस करने की ताकत रखती है टीम। और थर्टी नाइन स्कोर है और नो लॉस, यानी बगैर किसी विकेट के वो साठ रन बनाई थी। ये गेंद अच्छी गेंद थी और इस बीच इस गेंद को खेला हल्के हाथों से, जब तक वहां से फील्ड करके थ्रो करते मिस फील्ड हुई है। दूसरे रन के लिए दौड़े, दूसरा रन भी वहां पर मुकम्मल। दो रन के साथ स्कोर बढ़ता हुआ जा पहुंचा चालीस रन, इकतालीस run, forty one for loss of two wicket. Third over in progress by Nihal. Nihal वहां पर गेंदबाजी कर रहे हैं। <clears throat> पहला विकेट जो था वो गिरा था ट्वेंटी नाइन पर, तीसरा दूसरा विकेट गिरा हुआ अड़तीस रनों पर। लगातार वहां पर निहाल और फहद उस वक्त खेल रहे थे। फहद कोई ज़्यादा रन नहीं बनाए, बस सिर्फ दो रन बनाए। अच्छी बल्लेबाजी की थी, बहुत ही उम्दा किफ़ायती बल्लेबाजी देखने मिली थी वो निहाल की तरफ से। निहाल ने किफते बहुत ही अच्छी बल्लेबाजी की थी, चार छक्के लगाए थे, उसमें एक चौका लगाया था अपने इनिंग में। कुल मिलाकर उन्होंने तैंतीस रन बनाए थे अपनी टीम के लिए। निहाल ने पांच रन देकर दो विकेट तीसरे ओवर में। पहली ओवर में बीस रन, दूसरी ओवर में सोलह, तीसरी ओवर में पांच रन। अब नए गेंदबाज है शहबाज, शहबाज है गेंदबाज। क्या गेंदबाजी की है निहाल ने, सबसे बेहतरीन गेंद रही, गेंदबाजी रही वो निहाल की। पांच रन दिए, दो विकेट प्राप्त किए। क्या गेंदबाजी, बहुत ही उम्दा गेंद। सलामी के बल्लेबाज back to the pavilion, pavilion लौट चुके हैं। फोर्टी थ्री तिरालीस रन हो चुके हैं और अब यहाँ पर ये चौथी ओवर है, क्योंकि पांच पांच ओवर का मैच है। ये दूसरी अंतिम ओवर कौन फेंकेगा वो हम देखेंगे। Right arm over the wicket, Shahbaz दौड़ना शुरू किया, अंपायर को क्रॉस किया। ये गेंद अच्छी गेंद थी, इस गेंद को खेल दिया है जब तक कि वहां से फील्ड करके थ्रो करते। और अच्छी कोशिश, अच्छी कोशिश, अच्छी कोशिश। एक पहले क्षणों में गेंद तो उनके हाथों से निकल चुकी थी, लेकिन अंत में उसे पकड़ लिया। अंत भला तो सब भला। तो यहाँ पर ऐसा ही कुछ होता हुआ, क्योंकि आपने यहाँ पर रन नहीं दिया, ये सबसे अच्छी बात है। आगाज से नहीं, आपके अंजाम से पहचाना जाता है। और यहाँ भी हम देखेंगे किस तरह से होता है। स्कोर हुआ है फोर्टी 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 फोर, चौवालीस रन। अगेन और फहद का ये शॉट है, छह रनों के लिए जाता हुआ। बहुत अच्छी टाइमिंग यहां पर नजर आई, छह रनों के लिए। स्कोर पचास रन।
शहबाज सामने है फहद, एक सिक्सर के साथ बल्लेबाजी करते हुए। वेल डन फिफ्टी वहूर। चौथा ओवर प्रोग्रेस। शहबाज दौड़ना शुरू किया, अंपायर को क्रॉस किया और एक गेंद अच्छी गेंद थी, यहाँ पर एक रन मिलेगा। हालांकि गेंद विकेट कीपर के सर के ऊपर से चली गई थी एक रन के लिए। इस एक रन के साथ स्कोर में स्कोर बढ़ता हुआ जहां पहुंचा 51। गेंदें हुई है, चार गेंदें हुई है, अभी भी इसके बाद एक और आना बाकी है। 21 गेंदों में 50 रन 50 हुआ है। तो यहाँ से मैच जो है वो अब देखना ये है कि क्योंकि 30 की ओवर का मैच है, 30 गेंदों का खेल है, पाँच ओवरों का मैच है। अगर ये स्कोर 60 या 60 से या 70 के अंदर अगर रहता है तो फिर ये मैच में मैं ये समझ सकता हूँ कि ये जो टीम है बैटिंग करने वाली आने वाली टीम, फिर उनके लिए इतना मुश्किल नहीं होगा। तो Vahoor चाहेंगे किसी तरह से स्कोर जो अस्सी अस्सी के बाहर चला जाए, क्योंकि इस टीम में वो बैटिंग क्षमता है, वो हारिस है और उनके में शहबाज है, अच्छे बल्लेबाज है दोनों। मिसफील्ड भी है जिसके दो रन मिले। अच्छी मैच होगी, बहुत अच्छी मैच होगी। अच्छी वापसी की है कुसगांव ने भी, क्योंकि तीसरी ओवर में अच्छा वापसी किया, पाँच रन दिया। यहाँ पर शहबाज शहबाज जो है वो अच्छे बल्लेबाज रहे, इससे पहले वाले मैच में पच्चीस रन बनाए थे, उनतीस रन बनाए थे हारिस ने। तो यहाँ पर फहद और मोहम्मद समी दोनों के पास भी एक अच्छी क्षमता है कि बल्लेबाजी करने का एक अच्छा हुनर है दोनों के पास। Right arm over the wicket again इस गेंद को खेला जरूर, अच्छी गेंद थी, ऑन the target फेंकी हुई गेंद थी। जब तक के वहां से फील्ड करके थ्रो करते, लॉन्ग ऑन का फील्डर अगर फील्ड करके थ्रो कर, डायरेक्ट थ्रो वहां पर होता है तो शायद कुछ वहां पर हो सकता था, लेकिन जो नहीं हुआ उसके बारे में चर्चा करके क्या फायदा, क्योंकि जो हुआ उसके बारे में हम लोग बात करेंगे। तो जो हुआ कि दो रन यहाँ पर मिले मोहम्मद समी को, फहद को, दो रन के साथ स्कोर में बढ़ते, स्कोर बढ़ता हुआ जहाँ पहुंचा है फिफ्टी फाइव, पचपन रन। तीन चार ओवर के समाप्ति पर दो विकेट के नुकसान पर पचपन रन। तो अब यहाँ पर अंतिम ओवर, ये ओवर के ऊपर नजर रहेगी क्योंकि बहुत टारगेट कितना देती है। अगर स्कोर जो है सत्तर के आसपास जाता है तो फिर, लेकिन अगर सत्तर के क्रॉस करती है तो फिर कुसगांव के लिए मुश्किल हो जाएगा। बीस पहली ओवर में, दूसरी ओवर में सोलह, तीसरी ओवर में पाँच और तीसरी ओवर में, चौथी ओवर में तेरह रन। तेरह रन तीसरी चौथी ओवर में पहला विकेट उनतीस पर, दूसरा विकेट अड़तीस पर। इरफान मुकदम यहाँ पर अच्छा स्कोरिंग का काम अंजाम दे रहे हैं। ये ज़्यादातर जब हम लोगों के सामने मॉनिटर लगता है और उसके सामने हम देखकर जब कमेंट करते हैं तो उस तरह से कुछ यहाँ पर इरफान मैनुअली कर रहे हैं और वो मैं यहाँ पर बता रहा हूँ आपको। ये ज़्यादातर हम लोग जब स्कोरिंग हमारे सामने मॉनिटर रहता है और उसको देखकर जब हम कमेंट्री करते हैं तो वो दृश्य अलग रहता है। यहाँ पर मैं जितना भी आपको बता रहा हूँ इरफान के माध्यम से बता रहा हूँ।
अच्छा स्कोरिंग का काम अंजाम दे रहे, क्योंकि मेरे पास मॉनिटर ज़रूर है लेकिन वो इतना दूर है कि मैं यहाँ से देख नहीं सकता हूँ, वो है यूट्यूब के लिए। Right arm over the wicket, ये गेंद अच्छी गेंद, निहाल नो बॉल, अंपायर का इशारा नो बॉल और free hit, no ball and free hit. Reason हमें यहाँ पर नहीं पता हुआ है, लेकिन नो बॉल हाइट की वजह से, हाइट की वजह से, हाइट की वजह से, हाइट की वजह से नो बॉल दिया गया है, हाइट की वजह से नो बॉल दिया गया है, तो नो बॉल फ्री हिट, तो एक run, right arm over the wicket. दौड़ना शुरू किया, अंपायर को क्रॉस किया अगेन, और यहाँ पर कैच अगर होती भी है तो फ्री हिट है, कैच नहीं ली, कैच भी छोड़िए, लेकिन यहाँ पर कैच छुटी है। लेकिन आ, कोई दुख की बात इसलिए नहीं है क्योंकि यहाँ पर जो था वो फ्री हिट था, तो कैच छूटने का उतना गम नहीं है, लेकिन इस खिलाड़ी के हाथ से इससे दूसरी या तीसरी मरतबा कैच छूटी है, तीसरी मरतबा, तो ये चीज़ की स्कोर है 57। सैफ मैं बोलने के बाद थोड़ा सा मुस्कुरा रहे थे, उनको पता है कि इसने क्या छोड़ा था, और वो सैफ की जगह पर खड़े थे वो उस वक्त जब क्या छोड़े थे। और यहाँ पर और छः रन, यहाँ पर छः रन हुआ है फहद के बल्ले से। छः रनों के साथ स्कोर में स्कोर बढ़ता हुआ जा पहुंचा है सिक्सटी सिक्सटी थ्री रन, तिरसठ रन। फिर से अपने बॉलिंग मार्क पर जाते हुए निहाल, जिन्होंने अपनी ओवर में पांच रन दिए थे, यहाँ पर सिक्सर लगा आते ही उनके गेंद के ऊपर। Right arm over the wicket, सामने फहद सिक्सटी थ्री रन और खराब गेंद, खराब गेंद, वाइड बॉल है ये, वाइड बॉल है। कुछ नियम है जो अपने एक स्थानिक होते हैं और कुछ नियम है तो अंतर्राष्ट्रीय लेवल के होते हैं, क्योंकि ये रूल जो है वाइड है, अंपायर का इशारा वाइड है, नो बॉल, ये रूल सही रूल है। मैं उसी की चर्चा अभी करने वाला था। फ्री हिट है, ये रूल है, सही रूल है कि आप अगर क्रीज के बाहर बॉल फेंकते तो नो बॉल होता है, अगर वाइड देते तो स्थानिक रूल होगा, यानी आपके टूर्नामेंट का रूल बना सकते हैं आप इसको, नहीं ऐसा नहीं। एक रन नो बॉल का एक रन। बाउंड्री के बाहर किसने एक लड़के ने कैच पकड़ा है, क्या नाम, Afzan,
वाइट पहले वाइट मंगचे वाइट
<coughs> वाइट बॉल, वाइट बॉल या अब एक मिनट, अफजान के लिए ना, सुहेल के तरफ से सौ रुपये मिले हैं उनको। अफजान जो आपने कैच पकड़े थे बाउंड्री के बाहर, आपके लिए सौ रुपये आए यहाँ से, यहाँ पर बाद में मैच खत्म होने के बाद ले, ले जाए। बाउंड्री के बाहर एक बच्चे ने कैच पकड़ा था, उसके लिए दो गेंदे हुए। Right arm over the wicket और नो बॉल, अंपायर का इशारा नो बॉल। हालांकि फ्री हिट भी था, फ्री हिट भी था, वाइड बॉल था, हाँ दो रन, दो रन, क्योंकि वो एक दौड़ के एक रन और एक नो का। फ्री हिट अभी भी है, फ्री हिट है अभी भी। तो नो बॉल है तो नो बॉल है तो फ्री हिट है। तो यही निहाल जिन्होंने अच्छी गेंदबाजी की थी, अब यहाँ पर थोड़े से परेशान नजर आ रहे। गेंदे हुई उनकी दो ना, दो ही गेंदे हुए, कुल मिलाकर उन्हें गेंदे फेंकी है छह, लेकिन उसमें से दो नो और दो वाइड।
दो वाइड और दो नो बॉल।
काफी बड़ा है, लंबा ओवर है, किसी वजह से मैच रुकी हुई है थोड़ी सी। नो बॉल है, मालूम नहीं अभी इनका रूल मुझे। रूल क्या है, रूल क्या है तुम्हारे टूर्नामेंट का रूल क्या है? क्या अगर कोई थ्रो कर सकता है तो उसको अलाउड है, नहीं है, क्या है? खेल सकता है, खेल सकता है, खेल सकता है। अगर वो सही गेंदबाजी कर सकता है तो कर सकता है वो। अगर वो, वो थ्रो करेगा तो इसका अंपायर नो देगा। वो उनकी जिम्मेदारी है कि वो चाहे तो अपने बैट अपने बॉलर को चेंज करे। दो नो है। एक मिनट अंपायर, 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 अगर ये नो जो है आपने दो इसमें बीच में एक बॉल उसे फेंका था ना, बीच में एक बॉल, हाँ, तो फिर वो बॉलिंग नहीं कर सकता रूल के हिसाब से, क्योंकि रूल के हिसाब से तो वो बॉलिंग नहीं कर सकता है।
क्योंकि वाइड था बीच में,
ये रूल है। आप टूर्नामेंट का क्या रूल है वो अभी आप देखिए।
बीच में वाइड है तब नो
नहीं तो वाइड उसमें काउंट नहीं होगा, वाइड नो काउंट नहीं होगा।
पहला पहला है फर्स्ट,
दोनों दोनों हाई हाई थे, शोल्डर हाई थे दोनों, तो फिर वो नहीं कर सकता रूल के हिसाब से।
नहीं नहीं खलास, चेंज चेंज करो,
हाँ चेंज करेंगे, बॉल बॉलर चेंज।
बराबर बराबर,
नहीं नहीं, चार गेंदें बची है, देखना किसको दे दिया जाता है। चार गेंदे के लिए किसको आमंत्रित किया जा रहा है? हारिस को बुलाया जा रहा है? नहीं, ओके ओके। चार गेंदों में बारह रन दिए हैं, तो अब देखना कौन है कि दो गेंदों में, सॉरी चार गेंदें बची है।
दो गेंदों में
बॉलर्स नेम, बॉलर्स नेम, जरा बॉलर का नाम बताए। Fahad
समझ
Ajimal, okay thank you. चार गेंदें बची है, अजमल गेंदबाजी करेंगे। मेन प्रमुख गेंदबाज है, उनको वहां पर हटा दिया गया है नियमों के हिसाब से।
सिक्सटी सेवन
67, right arm over the wicket.
चार बॉल बाकी।
राइट आर्म ओवर विकेट दौड़ना शुरू किया, अंपायर को क्रॉस किया, अंपायर के बगल से निकलने के बाद एक अच्छी गेंद थी, बहुत अच्छी गेंद थी, ऑन द टारगेट फेंकी हुई गेंद थी, हल्के हाथों से उसको खेला, सहलते हुए सहलते हुए इसके गेंद के ऊपर एक रन प्राप्त किया। एक रन के साथ स्कोर में बढ़ोतरी, स्कोर बढ़ता हुआ जा पहुंचा है सिक्सटी एट, अड़सठ रन।
सिक्सटी एट दो विकेट।
छह गेंदों में छह सिक्सर लगाता है कोई तो शमसुद्दीन मुकादम के तरफ से हज़ार रुपया, पाँच सौ रुपये मिलेंगे अवाद मुकादम के तरफ से, और हैट्रिक विकेट के लिए है आसिफ मुकादम की तरफ से तीस, तीन सौ रुपया।
अव्वाद।
तो इस तरह से इनामात भी लगे हुए, कौन इनामात हैट्रिक लिया हुआ है एक खिलाड़ी ने इससे पहले। और यहाँ पर ये गेंद, ओ हो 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 हो, क्या कैच है, वेल कैच, वेल कैच। छह गेंदों में सोलह रन बनाकर आउट हुए हैं और नए बल्लेबाज खेलने के लिए गए हैं। बैट्समैन नेम अदनान, अदनान है नए बल्लेबाज और स्कोर है इस वक्त वहूर के टीम का 68 रन, तीन विकेट के नुकसान पर।
सिक्सटी एट थ्री विकेट। अदनान
दो गेंदें बची अभी भी, राइट आर्म ओवर द विकेट. आहा हा हा हा, क्या शॉट है, क्या क्लास है, क्या टाइमिंग है, छह रनों के लिए खूबसूरत शॉट। 74, तीन विकेट के नुकसान पर एक अच्छा स्कोर।
लास्ट बॉल सिक्स मारे
आखिरी गेंद, लास्ट गो, मोहम्मद समी स्ट्राइक पर, राइट आर्म ओवर द विकेट. और इस बीच ये गेंद यहां पर रन लेना चाहते हैं, विकेट जाएगा, लेकिन 74 run, 75 required to win the match. ये मैच अगर आप देखा जाए तो 50-50 परसेंट, 50-50 मैच है ये।
आता रन नाही घेतला.
इस मैच में एक अच्छा रोमांच आएगा क्योंकि दोनों टीमें बराबरी की है। यहां पर बैटिंग लाइन भी मजबूत है, तो शुरुआती मैच में शुरुआत में पता चलेगा ये मैच किस तरफ जाता है। क्या ये मैच वहूर के पक्ष में जाएगा, क्या ये कुसगांव के पक्ष में जाएगा, ये शुरुआती दौर में आपको पता चलेगा क्योंकि दोनों टीमें बराबरी पर है। इतना बड़ा विशाल टारगेट नहीं है, लेकिन फाइटिंग स्कोर इसको माना जाता है क्रिकेट की भाषा में। चेसिंग है कंपलसरी, कंपलसरी चेसिंग है, ये बात दोनों टीमें ध्यान में रखिए, चेसिंग कंपलसरी।
पंद्रह के औसत से रन चाहिए, प्रति ओवर पंद्रह रन बनाने पड़ेंगे। है बॉक्स
यातला लावला होता हे बघ। बोल या। निहाल बारह बॉल
निहाल ने बारह गेंदे बत्तीस रन बनाए, फहद ने दो गेंदे खेली दो रन, फहद दूसरे फहद ने छह गेंदे खेली सोलह रन, समी ने सात गेंदे खेली बारह रन और अदनान को खेलने का मौका ही नहीं मिला।
दूसरा
पहली वो पहला विकेट उनतीस पर, दूसरा अड़तीस पर, तीसरा अड़सठ पर। पहली ओवर में रन बने बीस, दूसरी ओवर में सोलह, तीसरी ओवर में पाँच, चौथी ओवर में तेरह और अंतिम ओवर में दो बॉलर मिलाकर रन बने कुल मिलाकर
बारह और लास्ट ओवर में छः, चार बॉल में
बारह बारह रन मिले पहले दो बॉल में और अंतिम चार गेंदों में रन बने थे
चार गेंदों में सात एक
सात रन और विकेट। तो इस तरह से रही ये। अब फहद पटेल गेंदबाजी करेंगे, सामने है शहबाज। हम किसी से कम नहीं, इस तरह का मुकाबला देखेंगे, जो जीतेगा वही आगे प्रवेश करेगा।
दोन ओव्हर स्टार्ट के दोन ओव्हर
<clears throat> इंपॉर्टेंट ओवर फेंकने की जिम्मेदारी फहद पटेल के हाथ में दी थमा दी गई है। पंद्रह रन प्रति ओवर बनाने हैं। क्या फहद एंड पार्टी, क्या वहूर यहाँ पर प्रति ओवर पंद्रह रन इनको देंगी, क्या नहीं देंगी? क्या यहाँ पर कुसगांव की टीम पंद्रह रन प्रति ओवर प्राप्त करेंगी? ये देखने वाली बात होगी। Right arm over the wicket. ओ अच्छी गेंद, अच्छी, इतना आसान भी नहीं है इस युवा खिलाड़ी के सामने गेंदबाजी बल्लेबाजी करना, लेकिन बल्लेबाज भी उतने मजबूत है। गेंदबाज और आज बेस्ट वर्सेस बेस्ट, ये मुकाबला बेस्ट वर्सेस बेस्ट देखने मिलेगा यहाँ पर। अच्छी गेंदबाजी, अच्छी बल्लेबाजी, दोनों के विरुद्ध एक अच्छा मुकाबला देखने मिलेगा। जिस तरह से निहाल ने बल्लेबाजी की, धुआंधार बल्लेबाजी की थी, बहुत ही बेहतरीन बल्लेबाजी की थी, चार सिक्सर लगाए, एक चौका लगाया था अपने इनिंग में। उसके बाद फहद ने कुछ अच्छी बल्लेबाजी की, सोलह रन बनाए थे। मोहम्मद समी ने एक अच्छा साथ दिया।
तो अच्छी रही कुल मिलाकर बल्लेबाजी वहूर की तरफ से चौहत्तर रनों का एक बड़ा स्कोर खड़ा किया है। और इस तरह से इस गेंद को फ्रंट फुट पर निकल के उसको खेलना चाहते थे, गेंद बैट पर सही आई नहीं, बैट के निचले हिस्से से लगती हुई जमीन के सहारे लुढ़कती हुई गेंद चली गई। तो वहां पर शॉर्ट मिड विकेट के क्षेत्र में जाकर एक रन लिया शहबाज ने। टीम का खाता खोला एक रन के साथ, टीम का स्कोर एक बगैर किसी नुकसान के। हारिस स्ट्राइक पर। इस मैच में हारिस की गेंदबाजी इतनी अच्छी चली नहीं, हालांकि सुबह से उन्होंने अच्छी गेंदबाजी की है। मैं लगातार दो मरतबा मैन ऑफ the match का पुरस्कार हासिल किया है। Right arm over the wicket. ओहो क्या गेंद थी, गुड स्पोर्ट से जब गेंद उठी तो ऐसा देखने का एक नज़ारा ही कुछ और था। क्या बेहतरीन गेंद थी, बहुत ही बेहतरीन गेंद, वनडे की बेहतरीन गेंदों में से एक गेंद है ये, सबसे अच्छी गेंदों में से गेंद थी। इसको खेलना आसान नहीं था किसी भी गेंदबाज के लिए, बल्लेबाज के लिए। अच्छी गेंद थी, बहुत अच्छी गेंद थी, बहुत प्रैक्टिस करनी पड़ती है इस तरह की गेंद फेंकने के लिए, बहुत मेहनत करनी पड़ती है। Right arm over the wicket दौड़ना शुरू किया, अंपायर को क्रॉस किया, अंपायर के बगल से निकल गया, फिर से एक मरतबा वही वही वे की दिशा के साथ गेंदबाजी कर रहा है ये खिलाड़ी। क्या गेंदबाजी कर रहा है, क्या बेहतरीन दिशा के साथ गेंदबाजी कर रहा है। लंबाई कितनी अच्छी है, दिशा से ज्यादा लंबाई देखिए इस युवा खिलाड़ी की। ये, ये जो लंबाई है आसान नहीं है इस लंबाई पर खेलना। ये लगभग लगभग गोल्डन स्पॉट से आप अगर गेंद आप वहां पर उस लंबाई की गेंद फेंक रहे हैं, फिर उसके बाद उसके बाद दिशा आपकी मिडिल स्टंप से निकल रही है, तो कितनी अच्छी भली प्यारी वहां पर गेंदबाजी। ये गेंद, ओहो हो हो हो, पूरा बैकफुट पर इस ओवर में ढकल दिया यहां पर कुसगांव के लिए। Well bowling, well done, well well bowling by Fahad. पांच गेंदे एक रन, विकेट नहीं मिला, लेकिन इससे बड़ी सफलता क्या होगी कि आपने रन नहीं दिया है। चौहत्तर रनों का लक्ष्य बनाया था, ऐसा लग रहा था कि इस मैच का पीछा किया जाएगा, अच्छा खासा उसको शुरुआती दौर में ही मैच का रुख बदल दिया जाएगा, लेकिन फहद ने कहा, फहद ने मन बना लिया था, गेंद जब मेरे पर्रे में आ जाएंगे तब मैं देखूंगा। और इस गेंद को उठाकर खेला यहां पर हारिस ने, गेंद हवा में, उसके नीचे खिलाड़ी कैच होने की संभावना वहां पर, कैच यहां पर, और इस तरह से हारिस के विकेट का पतन होता हुआ। विकेट नंबर एक, back to the pavilion. Well bowling by Fahad. Hello DJ, यहां पर एक श्री योगेश दादा कदम आमदार चषक 2022 27, 28, 1, 2 मार्च को एक रखा हुआ है। चालीस हज़ार, बीस हज़ार, दस हज़ार, और उसका एंट्री फी है पैंतीस सौ रुपया। लाइव ट्यूब लाइव है, और ये है महाप्रल रोहिदास वाड़ी ग्राउंड पर है ये। सत्ताईस फरवरी, अट्ठाईस फरवरी और एक दो मार्च। साढ़े तीन हज़ार रुपये एंट्री फी है, चालीस हज़ार फर्स्ट प्राइज, सेकंड प्राइज बीस हज़ार, दस हज़ार रुपये थर्ड प्राइज है। और आमदार चषक है ये Shri Yogesh Dada Kadam Shining Star Cricket Club Mhapral की तरफ से रखा हुआ है। ये महाप्रल रोहिदास वाड़ी ग्राउंड पर रखा हुआ है। यहाँ पर फ़ोन नंबर वगैरह सबके दिए हुए हैं, आप चाहे तो यहाँ पर कांटेक्ट करें। जो लोग हैं ये जो है वो सत्ताईस, अट्ठाईस फरवरी और एक दो मार्च लाइव है वो भी यूट्यूब पर। बैट्समैन ये मुबीन यहाँ पर, और यहाँ पर गेंदबाजी के लिए यहाँ पर है, यहाँ पर हैट्रिक सिक्स पे नदीम मुकादम की तरफ से पाँच सौ रुपया।
गेंदबाज कौन है?
गेंदबाज है ये अदनान, अदनान है, अदनान है।
एक मिनट, दोन रन।
दो रन मिले हैं। Hat trick six, hat trick six पे नदीम मुकादम की तरफ से पाँच सौ रुपये मिलेंगे। Right arm over the wicket, और इस गेंद को खेला जरूर है जहां पर डिक्लेयर है एक रन। इस एक रन से कोई परेशानी नहीं है वहूर की टीम के लिए, यानी पूरा बैकफुट पर ढकेल दिया कुसगांव की टीम को, बिल्कुल बैकफुट पर चली गई है, संघर्ष में है, आसान नहीं है। अजहर मुकादम यहाँ पर आए, ये तो हमारे काफ़ी पुरानी पहचान है क्रिकेट से, क्रिकेट से पहले से। और फिर ये हाँ उप सरपंच है महापौर के, वेल डन, कॉन्ग्रेचुलेशन, ये तो मुझे आज मालूम हुआ। तो ये तो अजहर के लिए, और अजहर का मेरा साथ बहुत पुराना है, जब से ये नाइट टूर्नामेंट हुई थी, होती थी, जो सुल्तान मुकादम रखते थे, वो पूरा हैंडल ही अजहर करते थे उसको, प्लेयर्स को बुलाना, टीमों को बुलाना, कमेंटेटर को बुलाना, अंपायर को बुलाना, जो भी है वो अजहर ही उस वक्त क्या करते थे। उमर मुकादम, अजहर और सुल्तान मुकादम, ये लोग ही आगे रहते थे। तो यहाँ पर एक अच्छी पाँच रन एक विकेट के नुकसान पर। स्थिति इस वक्त कुसगांव की अच्छी नहीं है,
गंभीर है।
बहुत ही गंभीर स्थिति है इस वक्त, हालात बहुत खराब है, संघर्ष के बादल छाए हुए हैं, छांटना जरूरी है, लेकिन क्या शहबाज कर पाएंगे वहूर के विरुद्ध ये चीजें। Right arm over the wicket, नहीं, बैट पर बॉल ही नहीं आ रहा है, टाइमिंग बिल्कुल भी नहीं, एक शॉट नहीं। जो इससे पहले मैच हमने चिमाई के विरुद्ध जिस तरह की इन्होंने बल्लेबाजी की थी, उसको जब देखा जाए तो ऐसा लग रहा था कि, कि ये मैच जो है एक फाइटिंग स्कोर होगा, वरना तो ये मैच तो ये स्कोर जो है विनिंग स्कोर टारगेट खरा कहा जा सकता है। लेकिन जिस तरह से इन्होंने परफॉर्मेंस किया था उसको देखते हुए तो फाइटिंग स्कोर ही माना जाता था, लेकिन अब शायद ऐसा लग रहा है कि थोड़ा सा यहाँ पर कुछ गड़बड़ हो चुकी है, जो कि ये एक विनिंग टारगेट, विनिंग स्कोर माना जाना चाहिए था।
अलग टीम है ना अभी उसको
Right team, right arm over the wicket, again अच्छी गेंद थी, और यहाँ पर निहाल है, कोई चांस नहीं दूसरे रन का। निहाल का क्या छोरा गया था, जब निहाल का वही तो स्कोर था ग्यारह, उस वक्त उनका क्या छोरा गया था। हालांकि क्या छोड़ने के बाद वो ग्यारह रन हुए थे, उस वक्त उनका स्कोर था सात, वहां पर क्या छोड़ा था एक खिलाड़ी ने। Right arm over the wicket, again गेंद और बल्ले का कोई संपर्क नहीं, विकेट कीपर और वहां पर गेंदबाज जो है वो खेल रहे हैं। तो दो ओवर की समाप्ति पर स्कोर है इस वक्त सिर्फ सात रन, बिल्कुल भी यहाँ पर पीछे पिछड़ गई है। या यहाँ पर ज़रा क्या यूट्यूब ज़रा इस तरफ दिखा दे, इस तरफ हाँ अंपायर ज़रा एक मिनट के लिए रोक दे।
अंपायरला अंपायर
यहाँ पर अजहर मुकादम आए हैं, उनका स्वागत किया जा रहा है पप्पू के हाथों। अजहर मुकादम का वेलकम किया जा रहा है, सुस्वागतम, well done, thank you Azhar. तो यहाँ पर मैच शुरू होने जा रहा है फिर से एक मरतबा। फहद के हाथ में गेंद है, स्कोर है केवल सात रन, चौहत्तर रन बने थे, पंद्रह रनों का टारगेट था प्रति ओवर फहद। अब यहाँ पर सिर्फ इस मैच में हमने देखा विकेट कीपर का काम ज्यादा हो गया है, विकेट कीपर ने ज्यादा गेंदें खेली है और विकेट कीपर के पास गेंदें चली गई है ज्यादा। विकेट कीपर और गेंदबाज दोनों ही खेल रहे हैं इस मैच में। मोहम्मद शमी की प्रैक्टिस ज्यादा हो रही है इस मैच में। अच्छी गेंद, बहुत अच्छी गेंदबाजी, बहुत अच्छी गेंदबाजी, बहुत ही बढ़िया गेंदबाजी। एक रन मिला है, काफी देर के बाद एक रन आया है, डिक्लेयर है एक रन। आठ रन, स्कोर है आठ। धीमी स्थिति, मैच ये जिस तरह से चाह रहे थे कि जिस तरह का मैच हो उस तरह की अभी तक तो कुसगांव की तरफ से कुछ देखने नहीं मिला। वहूर पूरा अग्रेसिव नजर आ रहा है इस मैच में, पूरा अपना छाप छोड़ दिया वहूर ने। लेकिन इस बार वाइड बॉल, काफी तेज तर्रार गेंद थी, बहुत तेज गेंद थी, गति को ज्यादा डालने की कोशिश में अपना नियंत्रण खो बैठे, लेकिन अच्छी गेंदबाजी करा लेता है फहद, बहुत बढ़िया गेंदबाजी, यकीनन अच्छी, काबिल तारीफ गेंदबाजी, जितनी तारीफ की जाए उतनी कम। खास करके जो गेंदें उन्होंने गुडलर्न स्पोर्ट्स से जो उठाई है ना, वो काबिल तारीफ गेंद थी, बहुत अच्छी गेंदें रही। फिर से एक मरतबा वही दिशा, वही लाइन, बिल्कुल वही कुछ हो रहा है, लेकिन इस बार विकेट कीपर के हाथ में गेंद नहीं गई, गई लेकिन बाद में गई, किसी तरह से समी उसमें इन्वॉल्व हुए उस बॉल में, लेकिन गेंद उनके शरीर को लगी थी। क्या गेंदबाजी, बहुत बढ़िया गेंदबाजी, तारीफ के काबिल, वेल बॉलिंग, वेल डन। ये शाइनिंग स्टार म्हाप्रळ को देखना चाहिए यहाँ पर किस तरह की गेंदबाजी होती है, सीखना पड़ेगा कुछ शाइनिंग स्टार म्हाप्रळ को, क्योंकि यहाँ पर सीखना जरूरी है। आप सीख सकते तो ही आगे बढ़ेंगे, देखना पड़ेगा किस तरह की गेंदबाजी होती है, क्या होता है, सीख से सीख कर आदमी बहुत कुछ सीख लेता है। यहाँ पर इस तरह से पहला रन शायद बैट से यहाँ पर आया है इसका, और दूसरे रन के लिए दूसरा रन वहां पर हो सकता है, खतरे से खाली नहीं, दूसरा रन, दो रन के साथ स्कोर बढ़ तो स्कोर बढ़ता हुआ जा पहुंचा है
ग्यारह।
ग्यारह रन। अच्छी गेंदबाजी, एक मुइन था इस शाइनिंग स्टार में म्हाप्रळ में, उन्होंने अच्छी गेंदबाजी की थी, अच्छी गेंदबाजी की थी उन्होंने, बहुत बढ़िया गेंदबाजी की थी उन्होंने।
ये माहौल को नहीं सीखना सबको सीखना
मैं यहाँ पर इसलिए क्योंकि स्थानिक टीम है, यहाँ पर देख सकते हैं बच्चे, क्योंकि वहाँ पर मुइन ने बहुत अच्छी गेंदबाजी की थी, बहुत अच्छी गेंदबाजी की थी। मुइन के बाद फिर किसी ने इतनी अच्छी गेंदबाजी नहीं की थी। मुइन ने जिस तरह की गेंदबाजी की थी अच्छा अच्छा लग रहा था। तो यहाँ पर अगर आप यहाँ पर अगर सीख सकते हैं आप तो सीख सकते हैं, और सीखना चाहिए, देखना चाहिए। उभरता हुआ खिलाड़ी, ये भी बच्चा जो इस वक्त बॉलिंग कर रहा है, उम्र ज़्यादा नहीं है, छोटा कद का है, हाँ बगैर पैसे से सीखने मिलता है आपको, ये सही बात है।
बगैर पैसे
राइट अप the wicket, दौड़ना शुरू किया। ओहो, यहाँ पर एक रन मिला है, एक रन के साथ स्कोर स्कोर बढ़ता हुआ जा पहुंचा है बारह रन तीन ओवर के समाप्ति पर। तीन ओवर के समाप्ति पर स्कोर है बारह रन, चौहत्तर रनों की जरूरत है। और अब शायद गेंदबाजी की कोई भी कर सकता है, ये माहौल हो गया दो ओवर में, क्योंकि कितने रन दिले
सिक्सटी थ्री पाहिजे ना? सिक्सटी थ्री पाहिजे बारा.
हाँ, तो रन चाहिए अब सिक्सटी थ्री रन दो ओवर में, नामुमकिन।
बारा बॉल. नामुमकिन नहीं बोलो.
हाँ, क्योंकि अगर हर बॉल में सिक्सर मारा जाए तो वाइड नो अगर हो जाए तो, लेकिन बहुत मुश्किल है, नामुमकिन नहीं, मुश्किल है, बहुत मुश्किल है, बहुत मुश्किल से मुश्किल है।
वाइड
और निहाल के हाथ में गेंद थमा दी गई, जैसे ही देखा स्कोर जो है सिक्सटी थ्री के ऊपर चला गया है, बहुत ही मुश्किल हो गया क्योंकि मैच यहाँ पर, लेकिन यहाँ पर अच्छा
तीस एकतीस रन पाहिजे प्रत्येक ओव्हरला.
हर ओवर में।
एकतीस पॉईंट
और ये पहला सिक्सर, पहला सिक्सर, इस तरह की हर बॉल में सिक्सर की जरूरत है, हर बॉल में, हर बॉल में। अगर छह गेंदों में छह सिक्सर आते तो आपको पहले वो इनाम मिलेगा, एक हजार या दो हजार कुछ रखा हुआ था, एक हजार शमसुद्दीन की तरफ से, लेकिन नहीं, शमसुद्दीन मुकादम की तरफ से एक हजार रुपये थे, वो अब आप नहीं मिल सकते क्योंकि वो छह गेंदों में छह सिक्सर के लिए थे। लेकिन यहाँ पर पांच के लिए भी एक है,
गवाया वो भी गवाया.
पांच के लिए अभी भी चांस है, कंटिन्यू पांच के लिए, हाँ तो फिर वो भी गया। यहाँ पर गेंद हवा में आराम सा कैच है, कोई मुश्किल नहीं है। और अब बिल्कुल भी मैच में कुछ बचा तो नहीं है, एक चमत्कार ही है जो आपको इस मैच में कुछ वापस ला सकता है। एक औपचारिकता ही बाकी रह गई है, अन्यथा कुछ नहीं बचा है मैच में।
चमत्कार क्या इतना हल्का नहीं कि कभी भी।
हाँ, एक कभी कभार होता है, सालों में नहीं, वो मिलियनर बोलते हैं उसको, यानी कभी कभार ऐसा हो जाता है। एक औपचारिकता ही बाकी रह गई कि कुसगांव की टीम यहाँ पर जीते। बैट्समैन कौन, नाम क्या बैट्समैन का? सरजील। इन्होंने इनके हाथ से कैच भी ड्रॉप हुई थी, तीन कैच है। मेरे को नासिर नासिर बता रहे कि तीन लगातार, मैंने भाई जब भी मैंने एक बोला नासिर ने मुझे तीन ही आवाज़ दिया है। वो तो रहता है क्योंकि जो शायकीन क्रिकेट रहती है उनका ध्यान बहुत ज़्यादा रहता है ग्राउंड के ऊपर। <clears throat> निहाल, सरजील, बैट और बॉल का कोई संपर्क नहीं, विकेट कीपर और बॉलर के बीच में मैच चल रहा है। थोड़ा ज़्यादा मैच जो है इस वक्त इस वक्त वहूर के दृष्टिकोण से अगर देखा जाए तो गेंदबाज और कीपर ही खेल रहा है। वाइड बॉल है, वाइड बॉल।
उन्नीस रन दो विकेट.
उन्नीस
दो विकेट उन्नीस.
उन्नीस रन, दो wicket, right up दो विकेट। दौड़ना शुरू किया, अंपायर को क्रॉस करने के बाद इस गेंद को खेला जरूर यहां पर और गेंद चली जा रही है, ओ छह रन, छह रन, वेल शॉट।
पांच गेंदें हुई है और वो विकेट कीपर इस बार वहां पर चकमा खा बैठे। पांच गेंदे यहाँ पर यानी और हुई है तो एक एक रन के साथ स्कोर बढ़ता हुआ जा पहुंचा है छब्बीस रन, दो विकेट के नुकसान पर। आखिरी ओवर आना बाकी है। आखिरी ओवर में लगभग लगभग यहाँ पर पचास अड़तालीस रन चाहिए, अड़तालीस रन चाहिए यहाँ पर मैच जीतने के लिए। तो इतना आसान तो नहीं है, आसान बल्कि ना, कोई चमत्कार ही जीता सकता, वरना ये नामुमकिन है। उनपचास रन चाहिए तो ये नामुमकिन से नामुमकिन, लेकिन अगर कोई औपचारिकता ही बाकी रहेगी, दूसरा तो कुछ है ही नहीं मैच में। अगर ऐसे वाइड अगर बीस पच्चीस फेंके जाए तो कुछ होगा। बॉलर है रिहान, इस तरह की अगर वाइड फेंकी जाए, बीस पच्चीस वाइड नो फेंकी जाए तो कुछ होगा, वरना तो कुछ नहीं बचा है मैच में, बिल्कुल भी कुछ नहीं बचा है। राइट अप मोड़ विकेट दौड़ा शुरू किया, अंपायर को क्रॉस किया, अंपायर के बगल में निकलने के बाद इस गेंद को उठाकर खेला, गेंद हवा में कैच कैच होना वहां पर कैच तो नहीं हुई। एक दो रन, ट्वेंटी नाइन, पांच गेंदें बची हैं इस मैच के, पांच गेंदें आना शेष। रिहा सामने है सरजील कौस कुसगांव के लिए। शॉट तो अच्छा था लेकिन अनफॉर्चुनेटली आपको रन मिलेगा सिर्फ एक। शॉट अच्छा था, यकीनन अच्छा शॉट था, बहुत अच्छा शॉट था।
तीस रन।
तीस रन, तीस रन तो बना लिए हैं। यहाँ पर एक रन मिलता है या क्या देखना है, एक ही रन, इकतीस रन, दो विकेट के नुकसान पर।
इकतीस। दो विकेट।
इकतीस रन दो विकेट के नुकसान पर, तीन गेंदें आना शेष।
तीन बॉलर।
हाँ <laughs> नो बॉल अंपायर का इशारा और फिर हिट। राइट आर्म the wicket दौड़ना शुरू किया, अंपायर को क्रॉस किया, अंपायर के बगल से निकलने के बाद सामने खेलने के लिए तैयार होते हुए और यहाँ पर गेंद जा रही है लेकिन एक रन मिलेगा, एक रन से संतोष रहना पड़ेगा वहां पर।
तैतीस।
तैतीस,
दो विकेट।
दो विकेट के नुकसान पर। बॉल कितनी बाकी है?
तो चार बॉल झाले दोन
चार गेंदे हुई हैं, दो गेंदे आना बाकी। तो मैच बिल्कुल भी एक तरफा होता हुआ ऐसा लग रहा था कि कुसगांव शायद इस मैच में कुछ अच्छा खासा करेंगी, वहूर का अच्छा मुकाबला करेंगी, लेकिन फहद ने पहली ओर से बैकफुट पर ढकेल दिया वहां पर कुसगांव को।
अर्धे रन सिक्स सिक्स
कैच होती है या कैच, तो एक गेंद बची है, अब आखिरी गेंद, लास्ट टू गो।
कॅच कॅच
कुसगांव इस टूर्नामेंट से बाहर होने के लिए सिर्फ एक गेंद उनको खेलना है। नो बॉल,
थर्टी फोर थर्टी फोर काय झालं?
बैंड।
चेंज चेंज आता चेंज.
और इसी के साथ ये मैच यहाँ पर वहूर ने जीत लिया है और मैं मुबारकबादी पेश करता हूँ वहूर की टीम को। Congratulation and hard luck Kusgaon. चलो ओके, तो well done, well played Vahoor, well played.
जी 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 चला.
74 run बनाए थे, 75 रनों का टारगेट दिया था। कुसगांव ने बहुत ही।